काव्य के प्रमुख तत्व कौन-कौन से हैं? तो यहाँ हम देखने वाले हैं काव्य के प्रमुख तत्व यानी कविता के प्रमुख तत्व। इससे पहले के वीडियो में आप लोग काव्य के स्वरूप और लक्षण को देख सकते हैं, परिभाषाएं देख सकते हैं, और इसमें हम देखने वाले हैं काव्य के प्रमुख तत्व कौन-कौन से हैं, संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो काव्य के प्रमुख रूप से चार तत्व माने गए हैं, चार तत्वों से मिलकर जो है काव्य बनाए। तो काव्य के तत्व कौन-कौन से हैं? भाव, कल्पना, बुद्धि और शैली। तो पहला तत्व है भाव। भाव को समझते हैं। भाव कविता का आत्म तत्व है, यानी जो भाव है वो कविता की आत्मा है। उसमें भावना का होना, फीलिंग्स का होना, वही कविता की आत्मा कहलाता है। यानी भाव शून्य जो रचना है, भाव से रहित जो रचना है, उसको कविता नहीं कह सकते। यदि भाव ही नहीं है तो कविता नहीं है। जैसे कि आचार्य विश्वनाथ ने कहा, वाक्यम रसात्मकम काव्यम, रस से युक्त रचना ही काव्य है। वाक्यम रसात्मकम यानी रस से युक्त जो वाक्य है उसी को काव्य कह सकते हैं। यदि रस नहीं है, नौ रसों में से कोई भी रस नहीं है, कोई भावना उत्पन्न नहीं हो रही, तो उसको काव्य नहीं कहा जा सकता। रस यानी कि जो जूस है किसी फल का, वही वास्तव में फल को फल बनाता है, वरना फल फल नहीं है। कविता कविता नहीं है जब तक उसमें कोई रस ना हो। यहाँ पर रस को ही भाव कह दिया गया है। तो यहाँ कह दिया गया कि भाव कविता का आत्म तत्व है। ठीक है, वाक्यम रसात्मकम काव्यम, वाक्यम भावात्मकम काव्यम, और रस ही भाव है, तो भाव कविता का आत्म तत्व है। साहित्य का मुख्य लक्षण पाठक या श्रोता या दर्शक के हृदय को की भावनाओं को आप्लावित कर देना होता है। यानी साहित्य का मुख्य लक्षण है, कविता का मुख्य लक्षण क्या है? जो पाठक या श्रोता है, यानी कि जो कविता को पढ़ने वाला, सुनने वाला या दर्शक देखने वाला होता है। कविता के दर्शन भी किए जा सकते हैं, उसको चित्रित करके, उसको अंकित करके, नाट्य, उसका नाट्य करके, उसका अभिनय करके, इस प्रकार से कविता को दिखाया भी जा सकता है। तो कविता तीन प्रकार से प्रस्तुत की जा सकती है, दिखाकर, सुनाकर और पढ़कर, देखकर, सुनकर और पढ़कर। तो जो कविता यानी साहित्य या कविता का मुख्य लक्ष्य क्या होता है? पाठक यानी पढ़ने वाले, श्रोता यानी सुनने वाले, दर्शक यानी देखने वाले के हृदय की भावनाओं, हृदय को भावनाओं से आप्लावित कर देना, यानी भावनाओं यानी रस से आप्लावित यानी भिगो देना, भावों से भिगो देना। साहित्य का रचनाकार इस लक्ष्य की पूर्ति भावों के चित्रण द्वारा करता है, भावनाओं का वो चित्रण कविता के अंदर करता है। इसके बाद देखिए, भाव के बाद जो काव्य का दूसरा तत्व है वो है कल्पना यानी इमेजिनेशन। इमेजिनेशन की सहायता से ही काव्य की रचना की जाती है, किसी कविता को बनाया जाता है। तो काव्य की रचना में इमेजिनेशन जो है इम्पोर्टेंट पार्ट निभाती है, इम्पोर्टेंट रोल निभाती है। तो यहाँ पर कल्पना को समझेंगे, इमेजिनेशन से किसके द्वारा ही कविता लिखी जाती है, इसके अंदर इमेजिनेशन नहीं है वो काव्य रचना नहीं कर सकता। तो पहला तत्व तो था भाव, दूसरा तत्व है कल्पना।
काव्य का दूसरा तत्व कल्पना है। काव्य में भावनाओं का चित्रण कल्पना शक्ति के द्वारा होता है, कल्पना शक्ति के द्वारा होता है, इमेजिनेशन पावर के द्वारा होता है। कवि एक साधारण घटना को भी, यानी एक साधारण सी घटना को भी कल्पना के रंगों से रंग कर, यानी इमेजिनेशन के रंगों से रंग कर एक ऐसा भव्य रूप प्रदान कर देता है, एक ऐसा विशाल रूप, एक ऐसा खास रूप में ढाल देता है, यानी कि एक छोटी एक, एक सेंटेंस को भी कवि चाहे तो पूरी कविता का रूप दे सकता है। ये एक काव्य के होने का गुण है कि कल्पना शक्ति का होना। तो कविता का ये दूसरा लक्षण है कल्पना, कल्पना शक्ति का होना, ठीक है, इमेजिनेशन पावर। तो इमेजिनेशन पावर के द्वारा जो कवि है वो कल्पना के रंग से भर कर कविता को या एक साधारण घटना को एक भव्य रूप प्रदान कर देता है। यह चित्रण हमारे हृदय को बरबस ही आकर्षित कर लेता है और दूसरों के सुख दुख हमारे सुख दुख बन जाते हैं। दूसरों की भावनाएँ हमें फील होने लगती हैं, जो घटना है उसका एहसास हमें होने लगता है कि जो घटना हमारे सामने घट रही है। मात्र कविता को सुनने मात्र से वो घटना हमारे सामने चित्रित हो जाती है। ये कविता का लक्षण है, ये कल्पना प्रधानता है। तो पहला तत्व था भाव, दूसरा तत्व है काव्य का कल्पना, तीसरा तत्व है बुद्धि। तो काव्य का तीसरा तत्व बुद्धि क्यों है? क्योंकि बुद्धि द्वारा ही तथ्यों, विचारों और सिद्धांतों की विवेचना होती है। किसी भी तत्व को, सिद्धांत को, विचार को हम तभी समझ सकते हैं या उसकी विवेचना कर सकते हैं या उसको समझा सकते हैं या उसको बता सकते हैं जब बुद्धि हो। तो बुद्धि ही सबसे इम्पोर्टेंट है किसी भी तथ्य, विचार और सिद्धांत को समझने और विवेचित करने के लिए, समझाने के लिए और उनका निर्धारण करने के लिए। काव्य में किसी न किसी मात्रा में तथ्यों, विचारों और सिद्धांतों का भी समावेश होता है। कोई भी कविता हो उसमें अलग-अलग मात्रा में तथ्य का, विचार का, सिद्धांतों का समावेश जरूर होता है। तो काव्य में किसी न किसी मात्रा में तथ्य, विचार और सिद्धांतों का समावेश होता है। कहने का मतलब यह कि काव्य यानी कविता में किसी न किसी मात्रा में तो तथ्य, विचार और सिद्धांत होंगे। तथ्य यानी कि कॉन्सेप्ट समझ सकते हो आप, तथ्य यानी कि एक तरह से फैक्ट है ना, और विचार यानी कि आ, सोच, थिंकिंग्स, और सिद्धांत यानी कि फिलोसफीज, इन सब का समावेश होगा। तो हर कविता में होता है, अलग-अलग लेवल पे होता है, किसी में ज़्यादा, किसी में कम, किसी में दिखाई भी नहीं देता, लेकिन होता ज़रूर है, ठीक है। तो इसीलिए बुद्धि के कभी-कभी ये भी होता है कि होता बहुत ज़्यादा मात्रा में और दिखता बिल्कुल भी नहीं है। एक जनरली तरीके से पढ़ेंगे तो कविता में समझ में नहीं आएगा, लेकिन कविता को एक विशिष्ट रूप से देखने वाला व्यक्ति जो काव्य को अच्छे से समझ सकेगा उसे उसमें सिद्धांत भी दिखाई दे जाएगा। कविता में सिद्धांत जो होते हैं कभी-कभी छुपे हुए होते हैं, तो उनको समझने के लिए एक तीक्ष्ण बुद्धि की आवश्यकता होती है। बुद्धि के बिना कभी-कभी कविता के सिद्धांतों को, तथ्यों को समझना मुश्किल हो जाता है, तो बुद्धि भी बहुत आवश्यक है। तो बुद्धि जो है काव्य का तीसरा तत्व है, क्योंकि बुद्धि ही भावनाओं के विचारों की माला में गूंथ कर उसे काव्य रूप प्रदान करती है और इसी प्रकार विचारों की माला में गूंथे हुए काव्य को पढ़कर समझ पाती है। तो बुद्धि का होना बहुत ज़रूरी है कविता को के सिद्धांतों को समझने के लिए, उसके तथ्य को समझने के लिए और उसके विचारों को समझने के लिए। चौथा तत्व है शैली। शैली यानी कि तरीका।
तो काव्य का चौथा तत्व शैली है। साहित्यकार जिस भाषा और ढंग से अपने भावों या विचारों को व्यक्त करता है, वो तरीका, ढंग, वो तरीका ही, वो ढंग ही शैली कहलाता है। शैली का मतलब ही है ढंग। तो कवि अपनी कविता को किस प्रकार से प्रस्तुत कर रहा है, किस भाषा में प्रस्तुत कर रहा है, किस तरीके से लिख रहा है, उसके लिए कैसी बोली का प्रयोग कर रहा है, कैसे अलंकार छंद का प्रयोग कर रहा है, उसकी रचना का ढंग क्या है, वो ढंग ही शैली कहलाता है। ठीक है, तो काव्य का चौथा तत्व शैली है। साहित्यकार जिस भाषा और जिस ढंग से अपने भावों को या अपने विचारों को व्यक्त करता है वह उसकी शैली कहलाती है। शैली यानी कि ढंग के अंतर्गत भाषा, शब्द चयन, अलंकारों एवं छंदों का प्रयोग होता है, काव्य रूप आदि का समावेश किया जाता है। इस प्रकार भाषा, शैली आदि कला तत्वों के का कला तत्वों से काव्य के शरीर की रचना होती है। इस प्रकार के चार तत्वों के संयोग से ही कविता रूपी शरीर की रचना होती है और कल्पना एवं भाव तत्व उस काव्य शरीर में प्राणों का संचार करते हैं। तो कल्पना जो है और भाव रूपी जो तत्व है, ये दो तत्व मिलके कविता रूपी शरीर में प्राणों का संचार करते हैं। यदि बुद्धि और शैली इन दोनों को हम कविता का शरीर मान लें तो आत्मा क्या है? भाव और कल्पना। भाव और कल्पना काव्य की आत्मा है और बुद्धि और शैली काव्य के शरीर हैं। तो दो से मिलके शरीर बन रहा है, दो से मिलके आत्मा बन रही है, इन चार तत्वों से मिलके पूरा काव्य यानी कविता बनती है। तो इन चार तत्वों को समझना बहुत आवश्यक है, भाव, कल्पना, बुद्धि और शैली। भाव का होना बहुत आवश्यक है। भाव जो है कविता की आत्मा है, उसमें साहित्य के अंदर पाठक, श्रोता या दर्शक के अंदर जब भावनाएं आप्लावित हो जाएं, भावनाएं बहने लगें, तो ये कविता की परिपक्वता है, यानी कविता की आत्मा की पहचान है, उसके अंदर आत्मा है। कल्पना जो है उसको प्राण मान सकते हैं, भाव को आत्मा मान सकते हैं, कल्पना को आप प्राण मान सकते हैं। कल्पना से ही भावनाओं का चित्रण एक व्यापक रूप में किया जाता है। एक छोटी सी भावना है, आप उसको पूरी कविता का रूप कैसे दे पाएंगे? कल्पना के द्वारा, इमेजिनेशन के द्वारा। वो इमेजिनेशन ऐसी कि सामने वाला व्यक्ति पढ़ने के बाद, सुनने के बाद या देखने के बाद उस कविता के दृश्य को, उस कविता की घटना को अपने सामने देखने लगे, उसके सामने झलकने लगे वो चीज़। तो ये किसका काम है? कल्पना का काम है। ये सब करवाना कल्पना का ही काम है। इमेजिनेशन इतने बड़ा काम करके रख देती है। तो भाव और कल्पना ये दोनों कविता की आत्मा को बनाते हैं। आगे बुद्धि जो है, बुद्धि क्यों ज़रूरी है? कविता के अंदर सिद्धांत को रखना, तत्वों को रखना, विचारों को रखना, इनका समावेश करना बिना बुद्धि के द्वारा संभव नहीं है। कई कविताएं जो होती हैं बहुत डीप होती हैं, बहुत गंभीर होती हैं, तो उन कविताओं में जो है बुद्धि काम करती है। उनको समझने के लिए भी बुद्धि चाहिए, उनको लिखने के लिए भी, उनको रचने के लिए भी बुद्धि चाहिए। तो बुद्धि सबसे इंपॉर्टेंट तत्व भी है, सबसे बोल सकते हैं या फिर सभी चारों तत्वों को बराबर इंपॉर्टेंट भी बोल सकते हैं। तो बुद्धि भी एक बहुत इंपॉर्टेंट तत्व है ऐसी रचना के लिए, तो सबसे इंपॉर्टेंट है जिसमें सिद्धांत समाये हों, जिसमें विचार समाये हों।
ठीक है, तो सिद्धांतिक रचना को पढ़ने के लिए, समझने के लिए या बताने के लिए, विवेचना करने के लिए बुद्धि होना आवश्यक है। और चौथा तत्व कहा गया शैली यानी तरीका, ढंग, उसके अंदर कैसे छंद है, कैसे अलंकार है, कैसा उसका तरीका है, कैसी भाषा है, किस तरीके से कहा गया है, गुस्से में या फिर शांति से या फिर अभद्र तरीके से या भद्र तरीके से, ये सब बताने वाले जो ढंग हैं यही शैली कहलाते हैं। तो कविता के अंदर शैली का होना भी आवश्यक है। ये जो है कविता के स्ट्रक्चर की रचना करती है शैली। तो शैली यानी ढांचा, हड्डियों का ढांचा समझ सकते हैं। बुद्धि को आप ऊपरी आवरण यानी मांस समझ सकते हैं, उसका आकृति समझ सकते हैं, उसका डिज़ाइन, उसकी त्वचा समझ सकते हो। और भाव को आप आत्मा समझ सकते हो, भाव को रस भी कह सकते हैं। और कल्पना यानी इमेजिनेशन को आप प्राण कह सकते हैं। तो चारों मिलके कविता का निर्माण करते हैं, भाव, कल्पना, बुद्धि और शैली। इस प्रकार से आंसर यहाँ पर कंप्लीट।